Welcome to Indian scholarship friend आज की इस वीडियो में वीडियोमे देभाइवाइब बात करने ओले आज की सुवीरमे बात करने ओले कि CSC scholarship scheme यानि Central sector scholarship scheme में कैसे apply किया जाए उसका full tutorial आज की इस वीडियो में बताने वाले आपके साथ share करने ओले कि कैसे उसको apply किया जाए वो CSS scholarship scheme वाले तो चलिए बिना की तरी के वीडियो को start करते हैं वीडियो को start करने से पहले आप हमारे चनल पर नहीं होगे चलो को subscribe करें बेल ऐकान जुरूप प्रेस करिए का अगर आपको जानना होंगो कि आप CSS scholarship में इलिजिबल होते हैं या फिर नहीं होते हैं तो इसको इस प्रोसेस के दुआरा आप अपलाए कर सकते हैं चलिए बढ़ते हैं यहाँ पर आ चुक हैं मैं NSP scholarship की officer website पर इसका link में डिस्क्रिप्शन में दे दिया है जैसे आप first link पर click कर पर पूच जाएंगे second पर click करेंगे तो वहाँ पर वीडियो मिलेंगे आपको तो उसके उपर आप पहुच जाएंगे यहाँ पर फर्स लिंक पर click करने के बाद यहाँ पर NSP scholarship पर आने के बाद आने के बाद यहाँ पर देखें अप्लिकेंट कॉर्णर है तो नीच आएंग student यहीं यह college and university student होते हैं वह इसको apply कर सकते जिसको के CSS scholarship scheme भी कहा जाते हैं इसके apply करने की last day आप यहाँ से देख लेजिए अच्छे से इसको मैं अभी explain करने वाला आगे तो वह अच्छे से पूरी आखिर तक वीडियो देखें ताकि आपको अच्छे समझ में आ सके तो यहाँ पर देखा तो आपको तो यहाँ पर first apply करने के time पर यहाँ पर आएंगे applicant corner में applicant corner में आने के बाद अगर first time apply कर रहें त तो आप देख लीजिए और वह हार यानि जिदने भी scheme होते है वह renewal एक ही तरीके से अपलाई किया जाता है तो देख लेंगे तो simple है renewal का process तो उसके ओपर मैं dedicate video बनाई वी चाना link description में third number पर मिल जाएंगे आपको तो उस पर click करने के बाद रीनेवल कैसा कर सकते हो आप चाहें के यहां के वाद चाहिए अगयर फॉर 2022-23 यहां पर आने के बाद इसके ओपर click करेंगे चाहरएab उपर आपको करना पड़ेंगा जितने भी टर्म सब्सक्राइब करेंगे कंटीनिव करेंगे चैसे आप कर लिता यहां पर देखें फिरेश रजिस्टरेशन फॉर अकेडमी यहां पर आपके समने नजर आ गए है तो यहां पर सबसे पहले आपको स्टेट डालना ना फिर उसक लेग्टिम टाइब डालना लो फ़ाप अब का भी बता रहा होँ आपर देखिए सबसे पहले अपका जो स्टेट रहेंगा वह आपको यहां पर से सिलेक्ट करके डालना है तो सिलेक्ट के रहेंगे फिर इसके बाद स्कॉल्चिप कैटेगरी यहां पर आपको यह दाहन रखिए कि आप अगर स्कॉल्चिप में इलिजिबन होंगे तो आप प्री मैट्रिक को सिलेक्ट नहीं करेंगे लिए सटोने pela करेंगे जो फर्ष से अब हो रहेंगे वह पोस्ट मेटको स्रीक्ट कर拌नाisel इसलिए आप पुस्ट मेटको सेमें अबने पॉस्ट मेट को सेमें सेलेक्ट को मेटके सेम में सब्सक्राइन कुरूंट प्रहते जीनि ट्राइप में स्कॉजी पर क्लिक करेंगे देटेवर आपकी एक हैंडर व ही जनकी वह जल Souls श्लिब्ल रिस वह सब्लाइब काने पसटफे ने मोबाईल नंबर आपको डालना और इमेल एड कंपलसरी नहीं है अगर आप होंगी तो इसके उन्हें सकते नहीं धाल किकी तो बना यहां पर देखिए आधार काड को सेलेक्ट करेंगे किसको सेलेक्ट रहेंगे आधार कड को अगर आपके स्टेट में आधार काड नहीं चलता है और यहां पर आधार ही लेंगे तो आप यहां पर आधार ही लेंगे तो तो जैसे हैं आधायर पर क्लिक करेंगे तो इस तरीक से कुछ box खुल के आ जाएंगा उसमें आधायर नमबर वहां पर फिल कर लेंगे जैसे आप आधार नंबर फिलिक कर लेंगे फिर उसके आप यहाँ पर डालेंगे यहाँ पर जैसे आप क्याप्चा डालेंगे नीचे बात करेंगे फिर उसके बाद रजिस्टर पर क्लिक करेंगे रजिस्टर पर क्लिक करने के बाद रजिस्टर पर आप जैसे ही क्लिक जैसे ही continue करते है continue करने के बाद कुछ इस तरह का इंटरफेस आपके समने नजर आएंगा इसमें आपको login करने के लिए बूलेंगा तो यहाँ पर आपके application ID जो आपको generate हुए रहे हो यहाँ पर डालेंगे फिसके बाद हैं पर आपका password डालेंगे password क्या होगा आपनी date of birth प्री यहाँ पर पासवूर्ड होती है वो स्लेश वगरे के साथ आपको यहा पर स्क्रीन पर नजर आ लोग वह इस आपको password डालना है तो यहाँ पर時 डीक करने कम्किके बाद यहाँ पर आपके पर नहीं पर कर ड़किग करनेगे तो रहींट करके करींगे करने索ों करेंगे यहीं पर देखेंगे यह बगाद से और हैं नारी फाशलन पर यहां करने देखेंगी यह पूँटेम प्रक्रिय से परेंगे यौइसा करेंगे इस सर्कूर्ण पूंसे अपर ब्यूटर् हम एडिजित का पास्वर्ड होना चाहिए वह आपके आकउंडिंग आप रख सकते हैं यूप के बाद आगे बात करूं क्लिक करते हों सब्टबिक करने के बाद यहां पर आपका जो पोर्टल हो अब उपन हो चुका है यहां पर आपको application form पर खीक करना है देखें आपको site में application form अपर नज़र आ रहांगा तो इसके ओपर आपको click करना है इसके ओपर जैसे आप click कर लेते हैं यहां पर से यहांपर मैंड हमा axis ळ ही Passion form और पढ़ाई दी नंबर दिया हुआ रहता है नीचे बात करेंगे आप आने के बाद यहां पर देखे आएफसी कोड आपको पहली दिया हुआ रहता है बैंक अकॉंड नंबर भी पहले दिया हुआ रहता है तो यह सब इन्फोर्मिशन आपको पहला ही रिघी जो इन्फोर्मिशन क्या होने के वक्त डालते वहीं इ Smells इसम्हें की फैच होकर आ जाती हैं और लृषमुइसंगत सब्सक्राइब करेंगे इसके बाद यहां पर दहां पर निहीं डालेंगे वीच सब्सक्राइब तो यहां पर क्लिक करेंगे आपके इंस्टिटूट को अपने सर्च कर लेना है कि यहां पर यही सर्च करें सब्तिटूट को यहां पर दालना है। मैं बता रहां आपको यह इंसिटूट का मैं नेम डार के सर्च किया तो सर्च करने के बाद मेरे समने वह इंस्ट्यूट आ चुका है तो यहां पर दिखें आने के बाद यहां पर इसके उपर आपको क्लिक करने जैसे मैं क्लिक करता उसके बाद यह कुछ इस तरह का इंटरफिस आता है तो यहीं इंस्ट्यूट है के बरबर देखने के लिए और देते हैं सबसे परें मैं बात करूँ यहां पर देखें एडमिशन इन्राउन्मेंट रजिस्ट्रेस नंबर एडमिशन यह रोल नंबर फिसके सेक्शन यह सब इनफरमिशन आपको डालनी कंपलसरी नहीं अगर मिल जाती है तो डाल देनी है उसके पास नीचे बात कुरूंग पिछले आपका बॉर्ड यपिचली का यहां पर आपको असलेक ड़नने में प्रिब्यस क्लास यहां पर आपको डालना प्रिविछ क्लास का सब्सक्रावफry एंगal होंगे तो यह मोर रहे ग Pay 아이 फो हें अगर राइंग होंगे तो यहास करना नहीं होती है की करने यहां पर 10 012 की इंफarnosैंज सब्सक्राइब आरे पर से मिल यहां पर पर से एक सबसे पहले बात करूए को रूल नमबर डालने आपको 10 का तो इसका नाउ सब्सक्राइब यहां पर दालना है तो इसको ब्लैंक छोड़ सकते यह वाले के लिए होता है तो उसके अपर में डेडिक वीडियो बनाई हुए सब्सक्राइब यहां पर जाए वे लिए हुता है अगर अगर इसको सब्सक्राइ करते हैं अगर यहां अगरब घॉटेटि Rover यहां वीडियो लाने ओ सकते वो लिए तो वीडियो आप देख लेना मैहें यहां परते देख लाई अगर फादर मदर अगर कोई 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 चला गए हो रहेंगा कोई क्राइसिस की वाजसे आप अपने अगर फादर मदर को खोई रहेंगे तो यहां पर से आप डाल सकते फिसके बाद यहां पर देखिए नीचे नीचे बात करने बाद यह देखिए सेवन कंटीनू पर क्लिक करना है यह देखिए जैसे आप सेवन कंटीनू पर क्लिक करते तो यहां पर कुछ इस्तर इंटरफेस आपके समने नजर आत अगर आप city area में रहते तो यहां पर अरबन कर सकते तो यहां पर हाउस नंबर आपको पूरा आपका डालना होगा तो इसके आपर प्रिंट कोड वगर आपको डालना पड़ेंगा यह सब दोकुमेंट्स को ऑप्शन ओपन हो जाएंगा तो डॉकुमेंट्स में आप देख सकते हैं यहां पर नीच आने के बाद यह डॉकुमेंट्स को आपको नजर आए ना यहां पर देखे स्कॉलर्षी परमाउंट लेज जैन फिफ्टी थाउदान नो नीड टो अप्लोड इनी सब्मिट कॉपी आप दोकुमेंट्स इन इसकूल कॉलेज और इंस्टिडूट्स में इसमें बोला हुआ है कि स्कॉल्षी पमोड आगे आपकी 50 थाउदन रुपीज से कम है तो आपको आपकी डॉकुमेंट्स है वो यहां पर अगर सब्मिट नहीं किये डायरेक उसकी डॉ है कि आपको यहां पर इसके साथ चिपकाने और सिल यहां पर सिकूल या कॉलेज यह यह चाहन की उसकेशनिचार रहेंगी हेड मस्टर की सिगनिचर उनके नीचे कॉंटक्ट नंबर आएंगा तो यह सब कुआपको प्रिंट्ट आउट करने के बाद यह सब कर लेना है तो यहांप लोड नीकल लेना है और नीकलने के बाद यहां पर आने के बाद इसको अपलोड आपको कर देना यहां पर separating पर क्लिक कर करें कीजिवर्प्ट होंगे या फिर गलती होंगी तो वह फाइनल सब्मिट करने के बाद एडिट नहीं हो सकती इसलिए आप सबसे पहले हैं पर आप सेव ड्राफ्ट पर क्लिक करेंगे यह देखे आप सेव ड्राफ्ट पर क्लिक करेंगे फिर इसका सेव ड्राफ्ट करने के बाद आप देख लें है वो सब एक काफि निकले लेंगे या अपकी उसकी प्रिंट revise लेना के साथ BC कॉपिए प्रिंट में ब dönूवाइट सब जमा करने को उसको बोलना पड़ेगा कि हमारे फॉर्म आप कर दीजी तो यह सब प्रोसेस का होता है तो कैसी लगी वीडियो हमें कमेंट करके जबर बता है और आप हमारे चनल पर नहीं हो चानल को सब्सक्राइब करें के बैल आइकान जबर प्रिस करिएगा तो चलिए मिलता है इसी एक नई वीडियो के साथ